श्री राम किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं के फसल के बारे में। गेहूं का फसल किसान भाइयों लगभग लगभग सभी किसान भाइयों का 70 से 75 दिनों का हो चुका है। इन 70 से 75 दिनों के फसल में कौन से खाद का स्प्रे करना है, आज हम इस विषय में चर्चा करेंगे किसान साथियों। तो इस विषय में चर्चा करने से पहले आपने अभी तक Agri K.N चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना ना भूलें। खेती की संपूर्ण जानकारी के लिए हमारा वीडियो देखते रहा करें। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं किसान साथियों। सभी किसान भाइयों के 70 से 75 दिनों की गेहूं की फसल हो चुकी है, जिसे हम फ्लावरिंग स्टेज कहते हैं। फ्लावरिंग स्टेज का मतलब गाभ की अवस्था में आ चुकी है गेहूं का फसल किसान साथियों। किसान भाइयों, इस समय हमें कौन से खाद का स्प्रे करना है, इस जानकारी से पहले एक सावधानी वाली जानकारी। कौन सी सावधानी की जानकारी किसान साथियों, तो आप लोगों को कौन-कौन सी दवाइयों का स्प्रे नहीं करना है, कौन-कौन सी खाद का प्रयोग नहीं करना है, इस बारे में हम बात, बात कर ले थोड़ी सी गेहूं की फसल में। तो किसान साथियों, सबसे पहली विशेष बातें, आप गेहूं के फसल में किसी प्रकार का नाइट्रोजन का प्रयोग न करें। जैसे कि नाइट्रोजन का मतलब होता है किसान साथियों 70 से 75 दिन में यूरिया का प्रयोग बिल्कुल भी न करें। यूरिया का अगर प्रयोग करते हैं तो गेहूं का फसल आपका रोगग्रसित हो सकता है किसान साथियों, और उसके साथ में आपके गेहूं का फसल गिरने की समस्या भी बन सकती है। किसान भाइयों, दूसरी समस्या, गेहूं के फसल में किसी भी प्रकार के कीटनाशक का छिड़काव करने से बचें। किसान भाइयों, इस समय पर गेहूं की फसल गाभ की अवस्था में होती है। गाभ की अवस्था में होने के कारण फ्लावर आती है, तो किसी प्रकार का अगर कीटनाशक का प्रयोग करते हैं तो उसके फ्लावर जो होते हैं, फूल, वह झड़ जाते हैं और आपको उत्पादन कम देखने को मिलता है। तो किसान साथियों, इस समय में अगर किसी प्रकार की अगर समस्या देखने को मिलती है कीट की, तो आप ग्रेनुअल्स फॉर्म में प्रयोग करें, जो कि दानेदार फॉर्म में प्रयोग करें, इसका छिड़काव करें। और किसान भाइयों, अगर ज़्यादा आवश्यकता होती है तो इस समय में तो उचित गुणवत्ता वाले कीटनाशक का प्रयोग करें, जिसमें आपके गेहूं के फसल में फ्लावर में नुकसान नहीं होगा। किसान भाइयों, तीसरी समस्या, तीसरी समस्या क्या होती है किसान भाइयों, कि आप किसी भी प्रकार के खरपतवारनाशी का प्रयोग ना करें। इस समय पर अगर आपकी गेहूं की फसल फ्लावरिंग अवस्था में है तो आप किसी भी प्रकार का कीटनाशक का प्रयोग करते हैं तो आपके गेहूं के फसल में फ्लावर झरने की समस्या बन सकती है। तो किसान साथियों, आप किसी प्रकार का कीटनाशक का बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। किसान भाइयों, 70 से 75 दिनों में गेहूं की फसल में यह सावधानियां जरूर रखें।
और साथ ही अब इस समय में फ्लावरिंग स्टेज में आपको कौन से खाद का स्प्रे करना है, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। तो किसान साथियों, इस समय में आप तीन खाद का स्प्रे कर सकते हैं। पहले एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं और दूसरा बोरान का स्प्रे करना है आपको और तीसरा जीरो जीरो पचास का प्रयोग करना है। जो कि किसान भाइयों, जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करने का सही समय यही होता है सत्तर से पचहत्तर दिनों में। अगर आप गाभ की अवस्था में जीरो बावन चौंतीस का प्रयोग करते हैं तो आपको कौन से लाभ होंगे? पहला लाभ किसान भाइयों की आपको फल और फूल में वृद्धि देखने को मिलेगा और साथ में आपके जो गेहूं के दानों के वजन बढ़ेगा और चमक आएगी किसान साथियों। किसान भाइयों, जीरो बावन चौंतीस में कौन-कौन से तत्व होते हैं, इस बारे में बात करें। किसान भाइयों, एन पी के जीरो बावन चौंतीस का मतलब होता है कि जीरो परसेंट नाइट्रोजन की मात्रा और बावन परसेंट फास्फोरस की मात्रा और चौंतीस परसेंट पोटास की मात्रा होती है। किसान साथी किसान भाइयों, जीरो बावन चौंतीस के बाद में ले लेना है आपको N P K zero zero पचास। इसमें तत्वों के बारे में बात कर ले तो पोटेशियम सल्फेट होता है, जो कि बहुत ही शानदार रिजल्ट देता है आपके, जो
इस समय में पोटेशियम सल्फेट की बहुत ज़रूरत होती है पौधे को।
कि आपके गेहूं के फसल में जो गाभ की अवस्था में कमजोरी आने की आसार होती है, वह कमजोरी नहीं आ पाती है अगर आप इसका स्प्रे कर देते हैं तो। किसान साथियों, इसके बाद में आपको बोरान का प्रयोग करना है। बोरान ले लेना है आपको। किसान साथियों, यह तीनों चीज़ों को आप मिला के स्प्रे कर सकते हैं। इनकी मात्रा के बारे में बात कर ले तो किसान, किसान साथियों, आपको ले लेना है एन पी के जीरो बावन चौंतीस का सौ ग्राम ले लेना है और इसके साथ में आपको लेना है किसान साथियों जीरो जीरो पचास एन पी के, तो वह ले लेना है सौ ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से और बोरान ले लेना है किसान साथियों बीस ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से। तो यह तीनों चीज़ों को मिलाकर आप अच्छे तरीके से स्प्रे कर दें और इसके रिजल्ट आपको तीन से चार दिनों में देखने को मिलने लगेगा किसान साथियों। तो यह स्प्रे करने के बाद में आपके गेहूं की बालियां लंबी होंगी और वजनदार दाने होंगे किसान साथियों और चमकदार दाने होंगे और दानों की संख्या में वृद्धि होगी। तो यह इसका प्रयोग कर सकते हैं किसान साथियों। हम आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।